Hello friends, welcome in this class Insanis Pro Biology. तो जैसा कि आपको पता है कि हम सभी बायोस्टैट्स के क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं और इस सीरीज़ में यह 2019 का क्वेश्चन है। इससे पहले 2020, 2021 और 2022 का क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। यह 19 का है, इसके बाद हम लोग 18 का और अगर मुझे मिलता है तो हम 17 का वीडियो भी डिस्कस करेंगे और then after हम लोग कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन की तरह डिस्कस करेंगे जिससे कि आपकी स्टैट्स पे, बायोस्टैट्स पे और ज़्यादा कमांड हो सके और बाकी सारे वीडियोस, सारे कुछ पेपर जितने भी इंडिया में होते हैं वो आप क्वालिफाई कर सको। तो आज वाले वीडियोस में हम लोग देखते हैं कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें हैं। इसे आप बायोस्टैट्स भी कंसीडर कर सकते हो या आप इसे सिंपल सा यह भी कंसीडर कर सकते हो कि यह किससे आया है, एप्टीट्यूड से आया है। यहाँ पे उन्होंने पूछा था most appropriate yardstick for measuring comparative scatteredness in the different set of data. देखो जैसे ही यहाँ पे डिफरेंट सेट ऑफ डेटा की बात हो रही है, क्या बात हो रही है, different set of data. Different set of data की अगर बात होती है तो इसका मतलब है कि आपके पास इन लोगों ने ये नहीं बताया कि जो सेट ऑफ डेटा है इनका यूनिट सेम है या अलग है। यूनिट सेम है और डिफरेंट हमें नहीं पता, क्योंकि इन्होंने सीधे दे रखा दो सेट ऑफ डेटा है। और हम यह भी नहीं बता सकते, जब दो डिफरेंट सेट ऑफ डेटा है तो हम ये नहीं बता सकते कि इनका मीन जो है, मीन वो पास पास है या दूर दूर है। मतलब क्या है कि क्या कंडीशन यहाँ पे होगा, wide differences in the mean पाया जाएगा। दो सेट ऑफ डेटा है बस, मतलब दो सेट ऑफ डेटा है जिसका ना हमें ये पता है कि यूनिट सेम है, ना हमें ये पता है कि मीन में डिफरेंस कितना है। तो अगर मीन में डिफरेंस नहीं पता है तो हम ये भी नहीं पता लगा सकते मीन, और ना ही हम अर्थमेटिक मीन पता लगा सकते हैं। अब हमारे पास ऑप्शन बचा वेरिएंस, ठीक है। पर हमें इन्होंने क्या बताया है, कंपैरेटिव स्कैटर्डनेस हमें बताना है। दोनों सेट ऑफ डेटा में कंपैरेटिव स्कैटर्डनेस बताना है। तो इसके लिए हम वेरिएंस अगर पता भी लगा ले तो हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मीन से जो है वो वेरिएंस का मतलब होता है डेविएशन, मीन से डेविएशन को वेरिएंस बोलते हैं, कितना वेरिएंट है, वेरिएशन है। तो इसलिए हम यहाँ पे वेरिएंस भी यूज नहीं कर सकते। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकालना होगा, जो कि क्या होता है, रिलेटिव डिस्पर्सन होता है। कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस क्या हमारा, रिलेटिव डिस्पर्सन, रिलेटिव डिस्पर्सन और वेरिएशन इन डेटा। डेटा के अंदर रिलेटिव डिस्पर्सन और वेरिएशन अगर हम निकाल लेते हैं तो हम कंपैरेटिव स्कैटरनेस को पता लगा सकते हैं। अगर हम रिलेटिव डिस्पर्सन की बात करें, यहाँ पे सीधे वेरिएंस है, यहाँ पे क्या हमारा रिलेटिव वेरिएंस है, तो रिलेटिव वेरिएंस जो है कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कैलकुलेट करता है हमारा रिलेटिव डिस्पर्सन और रिलेटिव वेरिएशन। ओके, तो D is the correct answer. ये क्वेश्चन काफी इजी है अगर आप इसे ध्यान से सही से पढ़ लेते हो तब। इन्होंने पूछा था in a group of 400 student 120 are male. अगर 120 मेल है, मतलब 400 स्टूडेंट हैं जिसमें से 120 मेल है, तो अगर 120 मेल्स हैं तो बचा कितना आपके पास, 400 minus 120 equal to 400 minus 120 equal to 280 female है। अब इन्होंने आगे की जो कंडीशन दे रखी है वो काफ़ी इजी दे रखा है और काफ़ी सरल है कि 30% of the male are vegetarian. 120 का 30% जो है वह 36 मेल वेजिटेरियन है, ठीक है। Whereas 76 female are non vegetarian. देखो दो कंडीशन है, 400 में मेल और फीमेल हो सकती है, मेल में भी दो कंडीशन है, वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन। तो बता दिया कि मेल के अंदर 36 जो है वो मेल वेजिटेरियन है, बट ये बता रही है फीमेल के अंदर 76 फीमेल जो है वो क्या है आपका नॉन वेजिटेरियन है। तो इसको आप अगर माइनस कर दोगे 280 में से 76 को अगर माइनस कर देते हो तो आपके पास टोटल आता है 204 यह भी जो है आपका क्या होगा, वेजिटेरियन होगा। मतलब क्या है कि अगर हम ये कहें कि 280 फीमेल है जिसमें से 76 फीमेल क्या है आपका नॉन वेजिटेरियन है, तो बची कितनी 204, इतना आपका क्या हो गया वेजिटेरियन हो गया। तो इन्होंने पूछा है कि randomly chosen the student from the group, इस ग्रुप में से हमें बताना है कि वेजिटेरियन कितना है। अब हमें ये बताओ कि 36 मेल और 204 फीमेल वेजिटेरियन है, ग्रुप में दोनों होंगे, ऐसा तो नहीं कि मेल और फीमेल को आपने अलग करा है, दोनों होंगे। तो आपके पास 240 ऐसे हैं जो कि वेजिटेरियन हैं ग्रुप के अंदर, ग्रुप के अंदर 240 वेजिटेरियन है। अब आपको इसमें से रेंडमली पिक करना है और प्रोबेबिलिटी बताना है कि हमें वेजिटेरियन मिलेगा। तो टोटल कितना है, टोटल है आपका 400 और कितने वेजिटेरियन है 240। तो इनका आप निकाल लो तो ये आपका आ जाएगा प्रोबेबिलिटी। तो प्रोबेबिलिटी आप निकाल सकते हो इसको 4 से 6 6 24 10, 6 by 10 equal to 0.6। तो 0.60 प्रोबेबिलिटी है वेजिटेरियन आने की। अगर क्वेश्चन को तुम ट्रांसलेट कर ले जाते हो न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो डेफिनेटली तुम्हारे सारे क्वेश्चन सही होंगे। अगर क्वेश्चन को नहीं ट्रांसलेट कर पाते हो तो मे बी गलत होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन पूछा था सिंगल थ्रो 2 डाइस, यहाँ पे क्या बात हो रही है, डाइस 2 है, हमने कहा डाइस 1, दूसरी डाइस है एक 2। What is the probability of getting a sum of 8 और 11? बहुत आसान है, दो ही कंडीशन आना है, 8 आना है और 11 आना है। एक डाइस में हमने कहा कि 2 हो और 6 हो तो आपका ये आएगा 8। एक साथ 7 होती नहीं थे डाइस में, तो एक साथ तो हो ही नहीं सकता। दूसरे डाइस में 4 हो, 4 4 हो तो हो जाएगा 8। तीसरे डाइस में आपका 3 और 5 हो तो हो जाएगा 8। फिर आपके पास क्या है, 5 एंड 3 हो तो हो जाएगा आपका 8। फिर आपका 6 और 2 हो तो हो जाएगा 8।
बट हाँ 3 5 पे 8 है, ठीक है, 6 और 2 पे 8 है। बट अगर हम 11 की बात करेंगे तो उसमें दो ही कंडीशन है, 6 5 11 और 5 6 11। इतने पॉसिबल कॉम्बिनेशन है जिसमें 8 और 11 आ रहा है। कितने हैं पॉसिबल? 1 2 3 4 5 6 7। टोटल 7 पॉसिबिलिटी है 8 और 11 आने की। कितने में से? 36 में से, क्योंकि दो डाइस है तो 6 और 6 36। करेक्ट आंसर कितना है आपका? 7/36। ऐसा क्वेश्चन मैंने बहुत जगह कराया है, डेफिनेटली मुझे याद है मैंने टिफर में इसके ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे कराए थे, तो इसलिए ये तो बहुत ही आसान था। For study the association between two attributes, यहाँ पे टू एट्रीब्यूट्स की बात हो रही है, the most appropriate test. देखो जब दो एट्रीब्यूट के बीच में एसोसिएशन लगाना हो और वह एट्रीब्यूट कैटेगोरिकल वेरिएबल हो, मतलब दो कैटेगरी का वेरिएबल हो, उनके बीच का एसोसिएशन लगाना हो, तो हम लोग चाई स्क्वायर टेस्ट करते हैं। ध्यान रखना कि दो कैटेगोरिकल वेरिएबल तुम्हारे पास है और उनके बीच में एसोसिएशन हमें पता करना होता है तो हम चाई स्क्वायर टेस्ट यूज करते हैं। मेंडल्स के रूल को स्टैटिकल वे में प्रूव करना होता है तो वहाँ भी हम चाई स्क्वायर टेस्ट ही लगाते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है क्योंकि ऐसे इजी क्वेश्चन हो ही नहीं सकते। इन्होंने पूछा था testing the significance in testing significance of the hypothesis. यहाँ पे लिखा error 1 has always more serious repercussions than error 2। ऐसा कुछ नहीं है। Seriousness is totally depend on the condition, जिस कंडीशन में आपने उसे हैंडल करा है। नहीं, ये भी गलत है लाइन। जैसे ही तीनों एलिमिनेट कर दोगे एक ही बचेगा ही कि relative seriousness of the two error depend upon the situation being handled. क्योंकि चाहे टाइप 1 एरर हो या टाइप 2 एरर हो, आपकी हाइपोथेसिस पे वो कहीं ना कहीं इफेक्ट डाल रही है। अब वो टाइप 1 एरर हो रहा है या टाइप 2 एरर हो रहा, that is totally depend कि आप उसे हैंडल कैसे कर रहे हो, आप किस सिचुएशन में उसको हैंडल कर रहे हो, उस सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि वो सीरियस कौन सा है, टाइप 1 एरर सीरियस है या टाइप 2 एरर सीरियस है। टाइप 1 एरर को हम फॉल्स पॉजिटिव एरर कहते हैं, टाइप 2 एरर को हम फॉल्स निगेटिव एरर कहते हैं। याद रखना, टाइप 1 एरर को हम फॉल्स पॉजिटिव एरर कहते हैं, टाइप 2 एरर को हम फॉल्स निगेटिव एरर कहते हैं।
अगला क्वेश्चन भी काफ़ी सरल है। इन्होंने पूछा था कि बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है, if the chance of getting success as a 50% तो we perform an exceedingly large number of trial। यही मजे की बात है, बस बाकी ऊपर की कोई बात नहीं है। अगर किसी भी एक्सपेरिमेंट में हम नंबर ऑफ सैंपल्स बढ़ा दें या नंबर हम ट्रायल्स बढ़ा देते हैं, तो नंबर ऑफ सैंपल बढ़ाने पे या नंबर ऑफ ट्रायल बढ़ाने पे वो डेटा जो होती है, वो जो डिस्ट्रीब्यूशन है डेटा का, वो एक लॉ को फॉलो करती है जिसे हम बोलते हैं सेंट्रल लिमिट थ्योरम। और सेंट्रल लिमिट थ्योरम के हिसाब से होता क्या है कि कोई भी डेटा जो है वह नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करने लगती है एक पॉइंट के बाद। तो यहाँ पे क्या हुआ है, बहुत ही ज़्यादा ट्रायल्स हम यूज़ कर रहे हैं और जैसे ही ट्रायल्स यूज़ करेंगे तो सेंट्रल लिमिट थ्योरी के हिसाब से एक पॉइंट के बाद हमारा बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका करेक्ट है आंसर है 1। याद रखना कि सेंट्रल लिमिट थ्योरम के हिसाब से क्या होता है कि किसी भी डेटा को अगर हम डेटा में नंबर ऑफ सैंपल इंक्रीज करते रहे और उससे जो हमारा डेटा आता रहेगा, अगर हम number of trials, number of trials, number of trials बढ़ाते रहेंगे तो बाद में हमारे पास एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन आ जाएगा, मतलब बेल शेप्ड कर्व ग्राफ आ जाएगा। तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को अगर हमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में बदलना है या किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन को हमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बदलना है तो हमें क्या करना होगा, नंबर ऑफ ट्रायल्स बढ़ाने होंगे। मतलब क्या है कि हमें नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट में जो आपके वो रेप्लिकेट्स है उसको बढ़ाते रहो, उसको बढ़ाते रहो, उसको बढ़ाते रहो, जैसे रेप्लिकेट बढ़ाते चले जाओगे एक पॉइंट पे वो सेंट्रल लिमिट थ्योरम को फॉलो करेगा और तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल आ जाएगा। जब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन आ जाएगा तो तुम बहुत ही आराम से स्टैट्स लगा सकते हो। ये काफ़ी सरल आंसर क्वेश्चन था, ये भी काफ़ी सरल है। रैंडम सैम्पलिंग मीन्स क्या होता है, देखो रैंडम सैम्पलिंग का मतलब होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है पार्शियल सैम्पलिंग, ऐसा कुछ नहीं होता है। हॉजपॉज सैम्पलिंग भी ऐसा कोई टर्म मतलब ऐसा नहीं होता है। Sampling where is the enumerator make use of his and or personal judgement. अगर पर्सनल जजमेंट है तो उसे हम रैंडम सैम्पलिंग नहीं बोलेंगे, सिलेक्टिव सैम्पलिंग बोलेंगे। रैंडम सैम्पलिंग का मतलब ही होता है कि हर एक इंडिविजुअल को या मतलब जिसकी हम सैम्पलिंग कर रहे हैं उसमें हर एक चीज़ का इक्वल चांस है उसके सिलेक्शन होने का। अगर हम नंबर ऑफ एनिमल्स की स्पीसीज में नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स की बात करते हैं तो every individuals has an equal chance of being selected. मतलब क्या है कि random sampling is totally depend on the law of probability. तो याद रखना कि रैंडम सैम्पलिंग क्या होता है। रैंडम सैम्पलिंग के बारे में क्वेश्चन ही पूछा जाता है, रैंडम सैम्पलिंग किस लॉ को फॉलो करता है, तो लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी को फॉलो करता है। रैंडम सैम्पलिंग होता क्या है, रैंडम सैम्पलिंग में एवरी इंडिविजुअल जो होती है उसके पास चांस होती है उसके सिलेक्शन होने के।
Normally distribution population cumulative density function has a shape. देखो जब भी हम क्यूमुलेटिव डेंसिटी की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, ऐड हो हो के चला जाता है। तो लॉग फेज तो सिंपली जाएगा, बाद में ही जाएगा एस शेप्ड कर्व ग्राफ पे आ जाएगा और बाद में ये जाके इस तरह से किस पे चला जाएगा, इक्विलिब्रियम में चला जाएगा। तो चूंकि ये इक्विलिब्रियम में चला जाएगा तो इस शेप के ग्राफ को हम क्या बोलते हैं, सिग्मॉइडल बोलते हैं। क्यों होता है ध्यान से समझना। हर एक डेटा, चाहे कोई भी डेटा हो, उस डेटा में एक पॉइंट पे क्या होता है हमारा सिग्मॉइड, मतलब इक्विलिब्रियम तो आ ही जाता है, बट क्यूमुलेटिव है, मतलब जैसे 1 + 1 2 हो गया, फिर हो गया 2 + 2 + 2 4 हो गया, फिर 4 + 2 6 हो गया, फिर 6 + 6 प्लस मान लो 4 तो 10 हो गया, फिर 10 प्लस मान लो 5 15 हो गया। तो ये इस तरह से बढ़ता जाता है, मतलब वो पहले धीरे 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 धीरे, फिर बीच में कस के बढ़ेगा, तेज बढ़ेगा, फिर एक समय आएगा जब वो कम्युलेशन होकर धीरे धीरे कम होता चलेगा टाइम के हिसाब से। तो that is a graph is called a sigmoidal graph. तो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड पॉपुलेशन का क्यूमुलेटिव डेंसिटी ग्राफ जो होती है वो सिग्मॉइडल होगा, क्योंकि नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन में क्या है, ऐसे होता है, पहले ये आराम से, फिर ऐसे, और फिर पीक पे जाने के बाद फिर वापस ये इस तरह से आ जाता है। तो जैसे यहाँ पे शुरू हुआ वहाँ पे जाके ये वाला पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, बीच वाला पार्ट जो है यहाँ पे हाई ग्रोथ दिखाएगा, तो that is a point जहाँ पे ये हाई ग्रोथ दिखाएगा, जल्दी जल्दी आएगा, फिर उसके बाद धीरे धीरे डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। इस ग्राफ को तुम ऐसे समझ सकते हो जो तुम्हारा जे शेप्ड और एस शेप्ड कर्व आता है। ये क्वेश्चन यहाँ पे काफ़ी इजी क्वेश्चन है, क्योंकि इस क्वेश्चन के लिए तुम्हें ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। इन्होंने पूछा है कि मेल और female children have an equally likely to be born. What is the probability that random chosen female have a 3 children has an at least one but not more than a 2। मतलब देखो कि दो कंडीशन में बोला गया है। एक तो तुम्हें बता दे, एक फार्मूला होता है उसे बोलते हैं binomial probability formula. Binomial probability formula जो होता है उसमें होता है कि probability P equal to NCX, P की पावर x और Q की पावर n minus x। इसी को हम लिख सकते हैं n factorial x factorial n minus x factorial P की power x into Q की पावर n minus x। यहाँ पे n जो है आपके पास 3 है और एट लीस्ट 1 का मतलब है कि एक बार आपका x equal to 1 हो, तो प्रोबेबिलिटी देखो क्या है, प्रोबेबिलिटी आएगा 3 फैक्टोरियल 1 फैक्टोरियल, 3 में से 1 गया 2 फैक्टोरियल, p और q, p यहाँ पे दिया है ना, मेल और फीमेल के होने के चांसेस सेम है, मतलब 1/2 की पॉसिबिलिटी है यहाँ पे इस p की होने की, और p की पावर x है और x की पावर यहाँ पे 1 है, और q जो है मेल, ये हो गया हमारा फीमेल होने की, तो मेल दूसरा वाला होने की प्रोबेबिलिटी भी 1/2 ही है, और n minus x, n मतलब क्या है 3 minus 1 equal to 2। 3 factorial को हम लिखेंगे 3 into 2 into 1 1। इसको समझ लो क्योंकि ये जेनेटिक्स में भी काम आएगा, इसलिए मैं इसको इतना डीप में बता रहा हूँ। यहाँ पे हो जाएगा 1/2 इंटू 1/2, इस 2 से ये 2 कटा, ये आपका आएगा 3/2 2 ज़ा 4 2 ज़ा 8, एक ये आ गया। जब आपका क्या है कि 3 में से 1, बट मैक्सिमम कितना है, मैक्सिमम है आपका, दूसरा कंडीशन हो सकता है 3 equal to n equal to 3 but x equal to 2। फिर भी देखो प्रोबेबिलिटी होगा आपका सेम 3 फैक्टोरियल, इस वाले फार्मूले में वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ, 2 फैक्टोरियल, 3 में से 2 गया 1 फैक्टोरियल, 1/2 की पावर आपका हो जाएगा 2 और 1/2 की पावर हो जाएगा आपका 3 minus 2 equal to 1, means 3 into 2 into 1, 2 into 1 into 1, 1/2 into 2, 1/2, same फिर से 3/8। अब क्या है कि दोनों होने की but not more than not 2 female, तो दोनों की प्रोबेबिलिटी क्या है यहाँ पे और है ना, या 1 हो या और 2 हो, 2 से ज़्यादा ना हो। और में हम और को हम एडिशन रूल भी बोलते हैं, एडिशन रूल बोलते हैं, मतलब प्रोबेबिलिटी अगर इसको P1 बोले इसे हम P2 बोले तो P1 plus P2 जो है आपका फाइनल प्रोबेबिलिटी होगा। तो 3/8 plus 3/8 equal to P और 6/8, और 6/8 को अगर हम सॉल्व करते हैं तो 0 7 5 तो 075 is the correct answer. ये जो लास्ट क्वेश्चन है यह काफ़ी इजी क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को मैंने प्रीवियस वीडियो में भी मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है कि जब भी आपसे कोई ये कहे कि आउटलायर या एक्सट्रीम वैल्यूज से कौन सी वैल्यू अनअफेक्टेड होती है, तो एक होता है आपका मीडियन और दूसरा होता है इंटरक्वार्टाइल रेंज। तो इंटरक्वार्टाइल यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं, यहाँ पे सीधे रेंज है तो रेंज हो नहीं सकता है, स्टैंडर्ड डेविएशन भी नहीं होगा, मीन डेविएशन भी नहीं होगा, एक ही बच रहा क्वार्टाइल डेविएशन। तो इसका आंसर क्वार्टाइल डेविएशन या मीडियन होगा। याद रखना कि आउटलायर्स से रिलेटेड अगर है, वैसे यहाँ पे इन्होंने डिस्पर्शन ही पूछा था, बट अगर आपसे ये कहे कि आउटलायर से कौन सा अफेक्टेड नहीं होता है तो वो मीडियन आउटलायर से अफेक्टेड नहीं होता है और आउटलायर से हमारा इंटर क्वार्टाइल रेंज भी अफेक्टेड नहीं होता है। तो अगर वो दोनों अफेक्टेड नहीं होता तो डिस्पर्शन कौन सा अफेक्टेड नहीं होगा, तो क्वार्टाइल डेविएशन जो है वो हमारा अफेक्टेड नहीं होगा आउटलायर से। Thank you for watching this video. Share this video with your friend. Bye bye. Bye bye and stay tuned and to be Insanius. चलो बाय बाय।